Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस के बारे में। नई दिल्ली में G20 शिखर सम्मेलन के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस के शुभारंभ का ऐलान किया। भारत, अमेरिका, इटली, ब्राजील और संयुक्त अरब अमीरात सहित G20 के सात देश और चार आमंत्रित देशों ने मिलकर इस बायोफ्यूल अलायंस की शुरुआत की है। इसका उद्देश्य दुनिया भर में कार्बन आधारित ईंधन की खपत को कम करना और जैव ईंधन जैसे कि एथेनॉल की खपत को बढ़ाना है। यह जैव ईंधन को अपनाने की सुविधा के लिए विकसित की जाने वाली भारत के नेतृत्व वाली पहल है। अगर हम बात करें कि इसके दीर्घकालीन लक्ष्य क्या हैं, तो भारत ने इसके लिए महत्वाकांक्षी लक्ष्य रखे हुए हैं। 2025 से 26 तक पेट्रोल में 20% तक एथेनॉल मिलाकर ईंधन उपलब्ध कराना है, जो फिलहाल 10 से 11% तक है। हालांकि कुछ शहरों में 20% तक एथेनॉल मिला ईंधन मिलता है, लेकिन इसे पूरे देश में उपलब्ध कराने का लक्ष्य है। इस दृष्टि से देखा जाए तो ये अलायंस बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इससे भारत को इस क्षेत्र में निवेश में बढ़ावा मिलेगा, नए प्रौद्योगिकी हासिल करने में और व्यापक सहयोग बनाने में भी इससे मदद मिलेगी। अगर हम बात करें इससे लाभ के बारे में तो G20 देशों और ऊर्जा से संबंधित वैश्विक संगठनों जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी, अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन, वैश्विक आर्थिक मंच और विश्व एलपीजी एसोसिएशन द्वारा समर्थित दूरदर्शी वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन मजबूत होगा। वैश्विक जैव ईंधन व्यापार और सर्वोत्तम प्रथाओं से सदस्यों को ऊर्जा चतुर्भुज का सफलतापूर्वक सामना करने में मदद मिलती है। 2025 तक E20 के कार्यान्वयन से भारत को तेल आयात में लगभग पैंतालीस हजार करोड़ और सालाना तिरसठ मिलियन टन तेल की बचत होगी। E20 ईंधन 20% एथेनॉल और बाकी फोसिल आधारित ईंधन का मिश्रण होता है। अब हम बात करेंगे भारत के द्वारा किए गए कुछ प्रयासों के बारे में। भारत ने पहले ही इस वर्ष चरणबद्ध तरीके से 20% मिश्रित ईंधन का उत्पादन शुरू कर दिया है और दो वर्षों में व्यापक उपलब्धता की उम्मीद है। गौरतलब है कि सरकार ने E20 ईंधन का लक्ष्य 2030 से बढ़ाकर 2025 कर दिया है। दुनिया के बायोफ्यूल का 80% उत्पादन अमेरिका, ब्राजील और भारत में होता है। अमेरिका में विश्व के 50% बायोफ्यूल का उत्पादन होता है, वहीं ब्राजील इसका 30% उत्पादन करता है। वहीं भारत की हिस्सेदारी इसमें फिलहाल 3% है। उत्पादन के साथ ही 80% उपभोग भी इन्हीं तीन देशों में है। भारत भी अब जल्द ही बायोफ्यूल का बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता देश बन जाएगा।
अब हम बात करेंगे एथेनॉल फ्यूल होता क्या है। एथेनॉल एक प्रकार का ईंधन होता है जिसके इस्तेमाल से प्रदूषण कम होता है, यानी इससे वाहन भी चलाया जा सकता है और पर्यावरण को नुकसान भी नहीं पहुंचेगा। चीनी के उत्पादन से बचा हुआ वेस्ट, कचरा या उप उत्पाद पेट्रोल का अच्छा ऑप्शन है। इससे ईंधन में मिलाकर ऑप्शन के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। इसको फसल की मदद से घरेलू स्तर पर उत्पादित किया जा सकता है। इसके कारण कच्चे तेल की तरह इसे आयात करने की ज़रूरत नहीं होगी। पेट्रोल में एक निश्चित प्रतिशत में एथेनॉल मिलाया जा सकता है। ई ट्वेंटी के इस मामले में यह 20 प्रतिशत एथेनॉल और 80 प्रतिशत गैसोलीन है। अब हम बात करेंगे कि एथेनॉल कैसे बनता है। एथेनॉल एक प्रकार का अल्कोहल होता है जिसे पेट्रोल से मिलाकर गाड़ियों में फ्यूल की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। एथेनॉल का प्रोडक्शन ऐसे तो मुख्य रूप से गन्ने की फसल से होता है, लेकिन इसे शर्करा वाली अन्य फसलों से भी तैयार किया जा सकता है। इसके कारण खेती और पर्यावरण को भी काफ़ी फायदा होगा। एथेनॉल ब्लेंडिंग की अगर बात करें तो एथेनॉल मूलतः इथाइल अल्कोहल होता है। यह एक बायोफ्यूल होता है जिसे या तो गन्ने से बनाया जाता है या फिर अनाज से। पेट्रोल में एथेनॉल की ब्लेंडिंग से कार्बन उत्सर्जन घट जाता है। भारत सरकार ने कार्बन उत्सर्जन में कमी का संकल्प लिया है, इसीलिए देश में बिकने वाले पेट्रोल में एथेनॉल ब्लेंडिंग को बढ़ावा दिया जा रहा है। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.